जहां से किनारे किनारे से उठा रहता है लाइट डिस्प्ले की दिखाई पड़ती है तो वहाँ पर फैवी क्यूक ना लगवाएं दुकान पर जाईए चपका देगा दुकान दार 20 रूपए 40 रूपए 50 नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में हम सब यह जानेंगे अगर मोबाइल में फैवी क्यूक लगा दिया जायता है तो क्या हो जाता है देख लीजिए यह मोबाइल अच्छी खासी चल गही थी किनारे किनारे से उचर गई यह लेडिस क सेट है तो लेडिस ने दिमाग लगाया इसमें फैवी क्यूक डाल के चपका देते हैं जैसे किनारे से डिस्पले निखर जाता है जैसे हमारी मोबाइल है जो किनारे से डिस्पले या लाइड देखाई पढ़ने लगती है फालका फुल्का या एतना ऊचर जाता है लगिन तब भी चलता रहता है तो ऐसे ही कंडिशन में मुबाइल थी और लेडिस का सिट है और उसने केम को केमकल लगाने के दरी फैवी क्यूक लगा दिया देख लीजिए यहां पर फैवी क्यूक पूरा डाल दी है यहां से यहां से लेके देखिए यहां से लेके यहां तक फैवी क्यूक लाए पूरा एक दान चपक गया है यहां तक और यहां टूटा था जैसे टूटा है इसमें निखरा था लकिन तब रहनिया तक पूरा लगा दी है यहां से यहां तक और यहां पर हलका लगाई यहां पर एक बून डाल दी है ऐसे ही डाल दी और डिस्प्ले सही चल रहा था लेकिन जब फैवी क्यूग डाली एक घंटे-दो घंटे बाद ए अपने आप ऐसे उता चला गया देखिए ऐसे यहा पूरा डिस्प्ले देखाई पड़ रहा था लेकिन जब फैवी क्यूग लगा दी एक घंटे-दो घंटे बाद ए ऐसे होता चला गया अपने आप बढ़ता चला गया और बुंदी बढ़ती चली गई और यहां से और यह इसे रग दी तो एक दिन-दो दिन बाद हमारे पा सब्सक्राइब डिस्प्ले नहीं लगाते भूल कर नहीं तो हमारा डिस्प्ले तुरंद वैकार हो जाएगा आदे-घंटे-दुरंठ पांच मिनन थी जिवर जंबार हो जाледगा देखिए अच्छी खासी मोबाइल टी एकदम पूरी बेकार हो गई हगा अगर आपकी मुबाइल किनारे किनारे से खुली हो तो उसमें फैवी क्यूग न चपकाएं इसमें देखिए ए ए केमकल मुबाइल चपकाने वाला केमकल आता है नहीं तो आप हाड़वेर के दुकान पे जाईएगा तो फैवी क्यूग के दरी फैवी बॉंड आता है ओ दजबारा अगर जब देखिए अब दिस्पेले बढ़ना पड़ेगा और जो किनारे में जतना फैवी चूग लगी है उसको छोड़ाने में हमको बहुत ज्यादा मिनहात परेगी अब इसको कैसे करके लगाएंगे और उसको हम देखाएंगे देखिए फैवी क्यूग डालने से बहु पे लग जा रहा है चाहिए स्मार्टफोन हो चाहिए की पैड़फोन हो अगर डिस्पेले में है भी क्योंक चली जा रही है तो तुरंत खराब होने लगता है तो या डिस्पेले के आसपास भी लगा दे रहे हो तो अगर बाड़ी में लगा दे रहे हो बाड़ी खोल कर तो इ है अब इसको लगाएंगे इसको फोल्डर लगाना पड़ेगा और फोल्डर मान के चलिए च्छासो पचास रुपए मारा है दो सो रुपए लगवाई लेना पड़ता है दो सो रुपए लगवाई होगा च्छासो पचास रुपए का फोल्डर मान के चलिए साड़े आठ सो अब ये 5BQ हटाने और लगाने की वज़ा से हमने 1000 रुपए बोला है उस लेडिस को वो बोले चलो ठीक है लगा दीजिए हम आते हैं दो घंटे बाद तर लेके जाएंगे अब इसको हम खोल के लगा दे रहे हैं हम इसी कारण से पता दे रहे हैं हमें सोचे कि अगर कोई भी आदमी या कोई भी कर्ष्टूमर अगर फैबी क्यूग डाल देता है मोबाइल में तो उसका डिस्प्ले तुरंद ही बेतार हो जाएगा आप इस गल्ती न करिए इस वीडियो को बनाने का मक्सद एही है कि मोबाइल में जहां डिस्प्ले लगा रहता है जहां से किनारे किन किनारे से उठा रहता है लाइट डिस्प्ले की दिखाई पड़ती है तो वहां पर फैबी क्यूंक न लगवाए दुकान पर जाइए चपका देगा दुकांदार 20 रूपए 40-50 रूपए लेगा जो लेगा नहीं तो आप फैबी बोंड आता है उसको ले सकते हो और आराम से लगा सकते हो लगाने और चपकाने बताया हुआ हूँ कैसे किसे चपकाया जाता है कितनी देर में खुलता है इस सब बताय हुए है हमारा वीडियो परा हुआ है डिस्प्ले जो किनारे किनारे से खुलता है उसको बताय हुए है आप नहीं देखे होंगे जाके देख सकते हो बहुत यह आसान तरीके से बताए हुए हैं इसमें ही बता रहे हैं कि आपने मोबाइल में 5BQ ना लगाना नहीं तो आपका डिस्पेले चलता हुआ डिस्पेले खराब हो जाएगा 15-20 मिनित में अगर जहां 5BQ परी तो ज्यादा लंबी हो जाएगी इसी कारण से पूरा हो तो हमारे चैनल को फालो कर लीजिएगा मोबाइल की विसे में इसे छोटी से छोटी जानकारी देते रहते हैं